हाँ जी दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? दोस्तों अभी पिछले कुछ दिन पहले हमने अपने इस चैनल में एक वीडियो अपलोड किया जो UP Board time table से रिलेटेड था। तो आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स जो थे वो सेटिस्फाई नहीं हो रहे थे कि UP Board का time table इतनी जल्दी कैसे आ सकता है। तो आज दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि आप एकदम लाइव कैसे चेक कर सकते हैं, कैसे अपने time table को डाउनलोड कर सकते हैं 2020 के time table को UP Board के क्लास 10th और 12th दोनों के स्टूडेंट्स के लिए। तो आपको सिंपली जो है वो गूगल में आपको टाइप करना है UPMSP। ये क्या है? ये UP Board की ऑफिशियल वेबसाइट है UPMSP। इसका मतलब होता है उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद। और सिंपली आपको सर्च के बटन, बटन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद सबसे पहली जो वेबसाइट आएगी उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको UP Board का ऑफिशियल पेज खुल जाएगा। यह है आपका UP Board की ऑफिशियल वेबसाइट, माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश प्रयागराज। ठीक है, स्क्रॉल करते हुए जैसे ही अगर आप नीचे जाएंगे तो नीचे जाने के बाद से आपको एक time table का लिंक मिलेगा। वहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे तो आपका time table जो है वो डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पे देखिए, महत्वपूर्ण सूचना एवं डाउनलोड, पाठ्यक्रमों का अध्यायवर मासिक शैक्षिक पंचांग सत्र 2019-20, ये जो है वो आपका कुछ डिटेल्स है। उसके बाद से यहाँ पे आपको दिखाया गया है कि समय सारणी हाई स्कूल एवं इंटरमीडिएट परीक्षा वर्ष 2020। इस पे जैसे ही आपको क्लिक करेंगे तो आपको डाउनलोड के रूप में एक पीडीएफ आ जाएगा कि इस पीडीएफ को आपको डाउनलोड करना है। जैसे ही आप डाउनलोड करते हैं कुछ समय बाद से वो डाउनलोड हो जाएगा और आपके पास ऑफिशियल जो time table का पेज है वो खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आप जो है वो कुछ कॉलम्स देख पा रहे होंगे। सबसे पहले आपके पास हेडिंग है माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश प्रयागराज, वर्ष 2020 की हाई स्कूल इंटरमीडिएट की परीक्षा का संयुक्त परीक्षा कार्यक्रम। ठीक है, दिवस तथा दिनांक है एक कॉलम में, दूसरे में है समय, तीसरे में है विषय तथा प्रश्न पत्र हाई स्कूल और चौथे में है विषय तथा प्रश्न पत्र इंटरमीडिएट। ठीक है, और यहाँ पे आपको समय दे रखा है 8 बजे से 11:15 और 2 बजे से 5:15। तो आपको जो है वो देख लेना है कि अगर आप हाई स्कूल के छात्र हैं तो आपको इस कॉलम में देखना है और इंटरमीडिएट के छात्र हैं तो इंटरमीडिएट वाले कॉलम में देखना है। ठीक है, और उसके बाद से स्क्रॉल करेंगे तो सभी सब्जेक्ट की जो है वो आपको time table देखने को मिल जाएगी। तो सिंपली आप गूगल में जाके UPMSP क्लिक कीजिए और उसके बाद से जो ऑफिशियल वेबसाइट आएगी उस पर क्लिक करेंगे तो ऑफिशियल पेज खुलेगा। वहाँ पे जाके नीचे जैसा कि मैंने बताया समय सारणी आपको 2020 की डाउनलोड कर लेनी है और उसके बाद से अपना जो है सब्जेक्ट मैच कर लेना है कि किस दिन कौन सा सब्जेक्ट का एग्ज़ाम है। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको क्या करना है कि इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर देना है, क्योंकि ये बहुत हेल्पफुल वीडियो है सभी स्टूडेंट्स के लिए, क्लास 10th और 12th दोनों के स्टूडेंट्स के लिए। तो इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमें मोटिवेट कीजिए आपको इसी तरीके की वीडियोज़ रेगुलर प्रोवाइड कराने के लिए। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।